साक्षी महाराज हो, प्रज्ञा thakur हो, क्या गॉडसे को की पूजा नहीं करते? क्या नरेंद्र modi, amit shah और आरएसएस के तमाम उनके जो चाहने वाले हैं वो गॉडसे को अपना भगवान नहीं मानते? इसमें गलत क्या है? और अगर ये गलत है तो नरेंद्र modi प्रेस के सामने खड़े होकर और उनकी पूरी भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के एक खड़े होकर बोलें गॉडसे मुर्दाबाद, तो हम समझेंगे कि हम गलत हैं। कॉन्स्टिट्यूशन को दरकिनार करके कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाते हुए जो तानाशाह modi सरकार है, उसने जिस तरीके से उसको गिरफ्तार किया, मात्र सिर्फ इतना सा कहने पर कि गॉडसे को भगवान मानते हैं नरेंद्र modi, और वो जब गुजरात जाएं तो उन परिवारों के साथ भी मुलाकात कर लें जो दंगा से पीड़ित हैं।
आप विधायक हो जाइए, आप राष्ट्रपति बन जाइए, आप गवर्नर बन जाइए, जाति आपका पीछा नहीं छोड़ती है। आज की खबर बता रहा हूं, कांची के शंकराचार्य ने तेलंगाना के गवर्नर जो ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं उनको ऐसे चादर फेंक के दिया। देश के राष्ट्रपति मंदिर जाते हैं, धक्का दे दिया जाता है, किसी से पब्लिक डोमेन में है। गुजरात का युवा विधायक जिग्नेश मेवानी, उनको महाराष्ट्र की bjp, माफ कीजिएगा, असम की bjp सरकार और गुजरात की bjp सरकार दोनों मिलकर गिरफ्तार कर लेती है। rawan आपके सबके सामने है। तो क्या इस देश में शेड्यूल कास्ट खासकर न उसको घोड़ी चढ़ने का हक है, न उसको राजनीति करने का हक है? और इसकी वजह क्या है? क्या शेड्यूल कास्ट के नेता पूरे देश में बियॉन्ड द पार्टी लाइन एकजुट नहीं है? मेरे साथ एससी डिपार्टमेंट के चेयरमैन, कई बार रहे विधायक और देश के तमाम शोषित वंचित की आवाज़ राजेश लिलोठिया हैं, और उनसे समझेंगे कि अब क्या है आगे की रणनीति। क्या शेड्यूल कास्ट को सिर्फ वोट के लिहाज से नफ़ा नुकसान के हिसाब से तोला जाएगा, और क्या शेड्यूल कास्ट के लोग कभी एकजुट होंगे beyond the party line, beyond the समाज, आखिर कब तक? जिग्नेश मेवानी तो अब पहले तो लोग कहते थे कि गांव में अब घोड़ी नहीं चढ़ने देंगे गांव में, अब तो आपके विधायक को भी गिरफ्तार कर लिया जा रहा है।
बड़ा दुख का विषय है। जिग्नेश मेवानी जो दलितों के एक युवा नेता हैं और विधायक भी हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को दरकिनार करके कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाते हुए जो तानाशाह modi सरकार है, उसने जिस तरीके से उसको गिरफ्तार किया, मात्र सिर्फ इतना सा कहने पर कि गॉडसे को भगवान मानते हैं नरेंद्र modi, और वो जब गुजरात जाएं तो उन परिवारों के साथ भी मुलाकात कर लें जो दंगा से पीड़ित हैं।
ये बात संविधान के अंदर हमको अधिकार है कि हम अपनी बात को पूरे स्वतंत्र रूप से रख सकते हैं, कह सकते हैं। लेकिन आज हमारी आवाज़ को दबाया जा रहा है, गला घोटा जा रहा है और अगर किसी वंचित दलित बहुजन की आवाज़ को उठाने का कोई सोशल एक्टिविस्ट काम करता है तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो ये बड़ा चिंता का विषय है कि आज देखिए विधायक के लिए उसके ऊपर अगर कोई मुकदमा है तो उसकी एक प्रक्रिया है कि वो स्पीकर के पास में जाके मैसेज दिया जाए, उससे परमिशन ली जाए, जब उसको गिरफ्तार करने के लिए एक कदम उठाया जाए। उसके साथ साथ में गॉडसे को तो हकीकत में लोग भगवान मानते हैं। साक्षी महाराज हो, प्रज्ञा thakur हो, क्या गॉडसे को की पूजा नहीं करते? क्या नरेंद्र modi, amit shah और आरएसएस के तमाम उनके जो चाहने वाले हैं वो गॉडसे को अपना भगवान नहीं मानते? इसमें गलत क्या है? और अगर ये गलत है तो नरेंद्र modi प्रेस के सामने खड़े होकर और उनकी पूरी भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के ये खड़े होकर बोले गॉडसे मुर्दाबाद, तो हम समझेंगे कि हम गलत हैं। ये लोग के बात जो है ये दोहरी राजनीति करते हैं। जम्मू कश्मीर में जाकर वहाँ पर अंबेडकर साहब का नाम लेने की बात करते हैं। दूसरी तरफ अभी उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखिए कि अंबेडकर जी की मूर्ति को तोड़ा जाता है। आरएसएस के लोग, bjp के कार्यकर्ता वहाँ पे खड़े होकर उन लोगों की पिटाई करते हैं जो 14 अप्रैल को बाबा साहब के जन्मदिन को मनाने के लिए सड़कों पर रैली निकालते हैं, उनके झंडे फाड़े जाते हैं। तो ये इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि आज देश की परिस्थिति क्या है। दलितों को जीने का अधिकार छीना जा रहा है, उनको सम्मान के साथ में, स्वाभिमान के साथ में जीने की के लिए जो उनका अधिकार है संविधान के अंदर, उसको छीना जा रहा है।
तो क्या करेंगे आप? आप जिग्नेश तो स्पेशल भी आपकी पार्टी के विधायक भी हैं और आप एससी डिपार्टमेंट के चेयरमैन हैं, आप लोग क्या, आप पार्टी क्या कर रही है उसके लिए?
देखिए, पूरे देश भर के अंदर पूरी कांग्रेस पार्टी ने, एससी विभाग ने आंदोलन किए, सड़कों पे उतरे, जो गवर्नर्स थे उनको मेमोरेंडम दिए कि ये जो है, और हमने सिर्फ जिग्नेश के लिए नहीं, देखिए वो कांग्रेस पार्टी के विधायक हैं, वो एक अलग सब्जेक्ट है, बट मोर देन that वो एक दलित एक्टिविस्ट है, तो हमारे लिए वो एक बड़ी बात है। तो हमारा एक फ़र्ज बनता है कि ऐसे एक्टिविस्ट को, चाहे वो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हों जो भीमा कोरेगांव के वहाँ पर लोग अभी अरेस्ट हैं, उनको रिलीज़ किया जाए तुरंत। और इस तरीके का जब भी भारतीय जनता पार्टी जो मनुवाद को आगे रखकर, मनुस्मृति को मानकर संविधान की धज्जियां उड़ाने का काम करती है, उसके विरोध में मैं पूरे देश के लोगों से अपील करूंगा कि आप जब भी इस तरीके की कोई वारदात हो तो सब एकजुट होकर सड़कों पे उतरें, इसका विरोध करें। और irrespective of any party politics, मैं ये बात कहना चाहूँगा वो कांग्रेस पार्टी का है या किसी अन्य दल का भी है, अगर इस तरीके का अत्याचार होगा तो हम सब लोगों को एकजुट होकर उसके लिए आवाज़ उठानी चाहिए।
बुलंदशहर में एक सीआरपीएफ के जवान को सरकारी सुरक्षा लेनी पड़ी घोड़ी चढ़ने के लिए।
ये बड़ा दुख का विषय है और ये मैं देख रहा हूँ कि पूरे तमाम देश भर में इस तरीके की घटनाएँ बढ़ रही हैं पिछले दिनों में। और मैं तो ऐसी यही मांग करना चाहूँगा कि जहाँ पर भी आपको ऐसा लगे, अभी मैं किसी एक कार्यक्रम में था, वहाँ पर मैंने बोला कि अगर कहीं पर आपको घोड़ी पे चढ़ने से भी रोका जाता है और ये मनुवादी लोग अगर इस बात से नफरत करते हैं तो शादी का निमंत्रण मुझे भी दीजिए, मैं उस शादी के अंदर आऊँगा, अपने साथियों के साथ आऊँगा और मैं देखूँगा कि वहाँ पर उस व्यक्ति को, उस परिवार को घोड़ी पे चढ़कर अपनी बारात निकालने के लिए कौन रोकता है।
सर, राजस्थान में भी आपकी सरकार है, वहाँ भी सबसे ज़्यादा जातीय जो जो है, अभी एक, एक कपल्स को मंदिर में नहीं जाने दिया गया।
जी।
अभी भरतपुर में पूरे गांव को प्लान करना पड़ा।
ये भी बड़ा एक अफसोस की बात है कि मैंने बताया पूरे देश में हो रहा है और राजस्थान में भी इस तरीके की घटनाएं पिछले दिनों में मेरे को सुनने को भी मिली और हम लोगों ने उसके ऊपर कार्रवाई भी करवाई। राजस्थान के अंदर अभी एक किसी नौजवान की हत्या इसलिए कर दी गई क्योंकि उसने मूछ रखी थी। वहाँ पर एक परिवार की पिटाई इसलिए कर दी क्योंकि वो घोड़ी पे चढ़कर अपनी बारात निकाल रहा था। इस बात की, इस बात को आ, हमने इसकी जानकारी मुख्यमंत्री साहब को दी, मैंने खुद व्यक्तिगत रूप से उनसे बात करी और तुरंत उस बात के ऊपर उन्होंने उनको गिरफ्तार करने के लिए आदेश किया। बाकायदा मुझे मैसेज आया कि हमने इनको गिरफ्तार कर लिया। लेकिन सवाल ये आता है, मैं जो कहना चाहता हूँ, एक और एक आ, सरकारी मुलाजिम था बिजली विभाग का, उसको लोकल पॉलिटिशियंस ने मिलकर उसकी पिटाई करी, उसके दफ्तर में घुस के।
कांग्रेस के विधायक तो हड्डी तोड़ दी गई उनके बत्तीस हड्डी।
अब मैं वही मैं उस पर आना चाहता हूँ। हाँ। तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि यहाँ पर मैं एट्रोसिटीज़ की बात कर रहा हूँ। एट्रोसिटी चाहे वो कोई भी, हम उसके खिलाफ हैं, मैं व्यक्तिगत रूप से उसके खिलाफ हूँ। सवाल वहाँ पे कांग्रेस पार्टी का विधायक है या वो भारतीय जनता पार्टी का विधायक है, अगर हम भारत एट्रोसिटी होती है और हम भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अगर बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कि अगर एट्रोसिटी हो रही है तो हम ये वाली बात कांग्रेस के नेताओं के संज्ञान में नहीं लाते। कांग्रेस के नेताओं के संज्ञान में लाए और मैंने मांग की है कि उसको, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई, उसको गिरफ्तार करना चाहिए, क्योंकि कानून सबके लिए है, सबके लिए बराबर है, चाहे वो कांग्रेस का हो या भारतीय जनता पार्टी का हो।
बहुत कम नेता बचे हैं, राजेश लिलोठिया उन्हीं में से एक हैं जो लगातार समाज के हितों के लिए संघर्ष कर रहे हैं। कांग्रेस की एक बात के लिए उसको आपको वॉकआउट देना पड़ेगा कि कांग्रेस शासित राज्यों में अगर कास्ट एट्रोसिटी होती है तो कांग्रेस की सरकार या उस रा, उस राज्य की सरकार आरोपी के साथ खड़ी नहीं होती है, जिस तरह से bjp शासित राज्यों में देखने को मिलता है कि जो पीड़ित है उसका साथ न देकर आरोपियों को बचाने की कोशिश होती है। राजस्थान फिलहाल इस मामले में लीड ले रहा है कि उसने अभी जो जिस पुजारी ने शेड्यूल कास्ट के दंपति को मंदिर जाने से रोका, उन पर एफआईआर हो गया है, गिरफ्तारी हो गई है। मूछ रखने पर जिस युवक की हत्या हुई थी उसमें कंपनसेशन मिला है, एफआईआर हुई है।
यूपी में जिस तरह से जो पीड़ित हैं उनको प्रताड़ित किया जाता है और आरोपियों को बचाया जाता है, उससे फिलहाल कांग्रेस को आप क्लीन चिट दे सकते हैं। लेकिन सवाल है कि आखिर कब तक कोई भी पार्टी हो, शेड्यूल कास्ट के जो युवा नेता हैं, जो नेता हैं, उनको कब तक प्रताड़ित किया जाएगा? आखिर जिग्नेश मेवानी को जिस तरह से एक ट्वीट पर गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनको जमानत मिलती है, फिर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, ये चीज़ सबके साथ लागू क्यों नहीं होता है? ये बड़ा सवाल है। क्या शेड्यूल कास्ट के लोगों को बियॉन्ड द पार्टी लाइन एकजुट होने की ज़रूरत है, या सचमुच उनको लग गया है कि बाबा साहब का जो अधिकार है, जो उन्होंने अधिकार दिया, जो संविधान में अधिकार है, वो खत्म हो चुका है? आप लोग की प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है, आपकी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। लिलोठिया साहब ने साफ साफ कहा है कि वो beyond the party line caste atrocity के खिलाफ हैं और जहां भी कास्ट एट्रोसिटी होगी वो उसके खिलाफ जाएंगे, लड़ेंगे। कैमरा आशीष के साथ shambhu कुमार सिंह, नेशनल दस्तक, दिल्ली।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।